आज की इस वीडियो मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कि अगर आप लोग HSRP High Security Number Plate Online आप लोग order किये हैं और कभी-कभी होता है पैसा कट जाता है और आप लोग receipt आप लोग को डाउनलोड करने का option नहीं मिल पाता है तो अगर आप लोग का पैसा कट गया है तो कैसे आप लोग को receipt दोबारा से प्राफ्त करना है और कैसे High Security Number Plate का receipt जनरली डाउनलोड करते हैं सभी प्रोसेस आप लोग को step by step इस वीडियो में बताने वाले हैं तो नमस्कार दोस्तो मेरा नामीत्यादो स्वागत करता अपने यूट्यूब चैनल टेक्निकलमों में दोस्तो चैनल पे नए होगे चैनल को subscribe कर लीजेगा और वीडियो अच्छे लिगे तो वीडियो को like और share जरूर करिएगा अगर आप लोग का transaction मलग पैसा कट गया और receipt आप लोग डाउनलोड नहीं कर पाएं हैं तो बिना order number आप लोग receipt कैसे प्राप्त करेंगे देखिए सबसे पहले तो हम जनरली बता देते हैं कि receipt कैसे आप लोग को डाउनलोड करना है वो आप लोग को बता देते हैं उसके बाद बिना order number अगर आप लोग पैसा कट गया है और अपना receipt download नहीं कर पाएं तो उसके बिना कैसे बिना order number का आप receipt डाउनलोड करेंगे यहां के एक option मिलता है यहां पे reprint receipt यहां पे track your order पे भी click करेंगे तो यहां पे track कर सकते हैं यहां पे आपको अपना order number fill up करना है यहां वहिकल रजिस्टेशन number fill up करना है यह जो कैशा है यहां fill up करना है और search पे आपको click कर देना तो यह तो detail अगर आपके पास order number है तब यहां पे आप लोग देख सकते हैं कि appointment status जो है वो successful मलब हमने install करा लिया लगवा लिया high security number plate जिस भी agency पे हमने order किया था तो यहां पे download का option है यहां पे click करके आप receipt भी download है इस तरीके से अगर आप लोग के पास register order number नहीं है तब कैसे आप लोग को download करना है आप लोग को पहल search कर दी है make my hsrp search करेंगे तो यह वाली website आपके सामने आएगी इस पर आपको simple सा click कर देना जैसे आप इस पर click करेंगे track order का option मिलेगा इस पर click करना है यहां पर आपको अपना registration number fill up करना है यहां पर mobile number fill up करना है और sign in पर click कर देना है जैसे sign in पर आप लोग क्लिक करेंगे उस पर एक आपके mobile पर OTP जाएगा जो यहां पर mobile number registered होगा वो OTP आप fill up जैसे करेंगे submit validate पर click करेंगे OTP वैसे ही आप अपना जो high security number plate का जो receipt है बिना order आप लोग download कर पाएंगे अगर देखिए बहुत लोग का यहां से download हो जाता है बहुत लोग का यहां से download नहीं होता था चलिए अगर यहां से भी आप लोग को download नहीं होता तब तिसरा दुसरा तरीका क्या है वो आप लोग को बता दे कैसे आप लोग को प्रात करना receipt है इस website पे आपको दोबारा आ जाना है यहां पे contact us का option मिलेगा इस पे आपको simple सा click कर देना होगा जैसे आप इस पे click करेंगे देखिए हाँ पे general inquiry का number है यहां पे देखिए for other state यहां पे अगर करनाट का state से है तो आप लोग इस वाले number पे call करेंगे लेकिन other state से है तो इस वाले number पे आपको call करना है जो भी आपका पैसा कटा हो अगर आप payment किये होंगे अगर गूगल पे phone पे से जिससे भी payment किये जब आप बताएंगे तो आपको order number वहां से दे दिया जाएगा यहां पे देखिए customer के email id भी दिया गया है इस पे आप online ad.book myhsrp.com पे भी mail भी कर सकते लेकिन जब आप mail करिएगा तो अपना mobile number transaction number और गाड़ी का number और changes engine number यह सभी details आप mail करिएगा जैसे हम mail करेंगे तो उ order number दोबारा जब पा जाएंगे order number तो इस पे आपको track वाले option पे click करके यहां पर अपना order number vehicle number यह जो capture यह फिलफ करके और search पे जब click करेंगे तो आप यहां से अपना receipt download कर पाएंगे तो यही दो तीन तरीका है आप लोग अपना receipt नहीं download कर पाएंगे तो यही तरीका है ऐस से ही आप लोग download कर पाएंगे तो अगर आप लोग को वीडियो पसंद देए तो वीडियो को लाइक करिए दोस्तों जाए शेयर करिए और कमेंट करके जरूर पताएं वीडियो कैसी रही अब मिलते नेक्स्ट वीडियो नहीं जानका अर्क साथ तब के लिए बाए बाए